जय श्री राम भक्तजनों, प्यारे भक्तों, जीवन में सुख, धन, सम्मान चाहते हो तो माता पिता की इस तरह सेवा करो, भगवान भी आपके गुलाम हो जाएंगे। भक्तों, कहने में तो थोड़ा अटपटा लगता है, लेकिन ये सौ परसेंट नहीं, हजार लाख परसेंट सच है। क्योंकि सब जानते हैं कि माता पिता की सेवा से बढ़कर इस जीवन में और कोई सेवा है नहीं। लेकिन सेवा कोई बिरले ही करते हैं और जो पूर्ण तरीके से और माता पिता की सेवा करते हैं, वह जीवन में कभी दुख नहीं पाते, कभी उनका अपमान नहीं होता, कभी उन्हें गरीबी छू नहीं सकती। यह बिल्कुल सच है, लेकिन सेवा करना तो चाहते हैं लेकिन करते नहीं। सेवा तीन प्रकार की होती है, तन से, मन से और धन से। भक्तों, तन से भी बहुत लोग माता पिता की सेवा करते हैं, जैसे कि जिनके बच्चे विदेश में रहते हैं, वह कहते हैं जितना पैसा चाहिए ले लो, लेकिन हम आपके पास रह नहीं सकते, आपकी सेवा नहीं कर सकते। वो धन की सेवा से ही खुश हो जाते हैं। लेकिन भक्तों, एक धन की सेवा से या तन की सेवा से ही सेवा नहीं होती है। जो असली सेवा होती है वह मन की होती है। जिसने अपने माता पिता को मन से भगवान मान लिया, असली भगवान, असली भगवान किसी ने देखा नहीं है, वह केवल अनुभव में आता है और वो भी उनके अनुभव में आता है जो अनंत काल से और भक्ति कर रहे हैं, लेकिन वो बता नहीं पाते कि भगवान कैसा है। जैसे कि नदियां रात दिन दौड़ती हैं समुद्र में मिलने के लिए, और यह चिल्लाती हैं कि सबसे पहले मैं पहुंचूंगी समुद्र से मिलने के लिए और मैं बता दूंगी समुद्र कैसा है, समुद्र कहाँ है। लेकिन मिलने के बाद वह स्वयं ही समुद्र हो जाती है। भक्तों, इसी तरह से जो निर्गुण निराकार भगवान है, जो परमात्मा है, वह किसी ने देखा नहीं, उसका केवल अनुभव होता है, उसको बता नहीं सकते। लेकिन जिन माता पिता ने हमें जन्म दिया है, हमें पाल पोस करके बड़ा किया है, उनको तो हम भगवान मानते ही नहीं। और मानते हैं तो बहुत कम लोग ऐसे हैं जो दस पाँच परसेंट मानते हैं। हम निश्चय के साथ कहते हैं, अगर कोई सौ परसेंट और माता पिता को भगवान मान ले तो भगवान स्वयं जो निराकार है, वह गुलामी करेगा, भक्तों गुलामी। अगर जिसने अपने माता पिता साकार रूप में जो हैं, जिनके द्वारा हमें मनुष्य शरीर मिला है, अगर उनको भगवान मान लिया जाए सौ प्रतिशत, लेकिन भक्तों ऐसे कोई बिरले ही हैं जो भगवान मानते हैं माता पिता को और सौ प्रतिशत सौ प्रतिशत मानते हैं। नहीं तो जरा सा बच्चा बड़ा हुआ, माता ने डांट दिया तो एकदम से क्रोधित हो जाएगा, बोलेगा नहीं, और बोलेगा तो माता को उल्टा सीधा बोलेगा। तो भक्तों, आप खुद ही विचार करके देख लें कि माता पिता ही सच्चे भगवान हैं, साकार रूप में हैं। उनको कहीं से किसी की श्योरिटी दिलवाने की आवश्यकता नहीं है कि भगवान हैं या नहीं। बंधुओं, जिसने भगवान मान लिया वह तो इस लोक में भी सुखी और परलोक में भी सुखी। उसको भक्ति करने की आवश्यकता नहीं जो माता पिता को सौ परसेंट भगवान मानेगा। लेकिन ये तो कलयुग है। कलयुग में तो अगर दस बीस परसेंट भी मान लिया जाए तब भी बहुत है, लेकिन अगर आपने सौ परसेंट मान लिया तो स्वयं भगवान उतर करके आपकी गुलामी करेंगे कि धन्य है इस तरह के इंसान जो माता पिता को भगवान मान बैठे हैं। माता पिता ने कुछ कह दिया तो क्रोधित होते ही नहीं, जो उन्होंने कह दिया वही करते हैं। वो यह नहीं कहते हैं, यह नहीं सोचते हैं कि ऐसा करने से गलत होगा या ठीक होगा, क्योंकि माता पिता गलत कह ही नहीं, कहते ही नहीं हैं। और वो ऐसा कहते हैं जो हमारे जीवन में मंगलमय होने वाला होता है, लेकिन हम अपनी बुद्धि से उनकी तुलना करते हैं। भक्तों, यही हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है, इसीलिए संसार में इंसान दुखी रहता है।
अपमानित होता रहता है, रोता रहता है और भक्तों पता नहीं कितनी कितनी परेशानियाँ झेलता रहता है, लेकिन उधर ध्यान जाता ही नहीं है कि मैं अपने माता पिता को भगवान मान लूँ। कोई तीर्थों में जा रहे हैं, कोई कहीं सेवा कर रहे हैं, कोई भंडारे लगा रहे हैं, माता पिता घर में भूखे बैठे हैं, माता पिता बेचारे रो रहे हैं, बस यही चल रहा है, इसलिए सारा संसार दुखी है। भक्तों, हम भी प्रयास कर रहे हैं और हमने प्रयास किया, हमारे माता पिता तो नहीं रहे, लेकिन इस चीज़ का ज्ञान हमें हमारे माता पिता जब चले गए तब हुआ कि वास्तव में असली भगवान माता पिता हैं। तो भक्तों, अगर आपके माता पिता हैं तो तन और मन और धन तीनों प्रकार से सब कुछ छोड़ दो, सब कुछ दाव पे लगा दो। तो जो भी आपके पास है, जैसा भी तन है, जैसा भी धन है, जैसा भी मन है, पूरा का पूरा अपने जीवन के लिए सिर्फ़ एक चीज़ दाव पे लगा दो। भक्तों, आपको क्या मिलेगा यह आप सोच नहीं सकते हैं। हम आपको इतने विश्वास के साथ कह सकते हैं। वैसे तो हमने अपने माता पिता की सेवा की, लेकिन सौ परसेंट नहीं कर पाए, क्योंकि हमें पता ही नहीं था, किसी ने बताया ही नहीं, हमने जाना ही नहीं, ये हमारी कमजोरी रही। तो भक्तों, हम आपको बता रहे हैं, आप कुछ न करें, आप भगवान का कोई नाम ना लें, भगवान की कोई पूजा ना करें, किसी मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे में ना जाएं, किसी तीर्थ में ना जाएं, बस उनको भगवान मान करके और उनकी सेवा करें, और तीनों प्रकार से करें, तन और मन और धन। आपके जीवन में वो फूल खिलेंगे, वो कभी मुरझाएंगे नहीं। आपको वह अमृत प्राप्त होगा कि आप कभी मृत्यु को प्राप्त होंगे ही नहीं। भक्तों, आपको कभी अपमानित होना नहीं पड़ेगा। भक्तों, आपके अंदर कोई भी किसी भी प्रकार का दुख आएगा नहीं, आपको गरीबी सताएगी नहीं। और अगर दुख, गरीबी, मान सम्मान, अपमान अगर आया आएगा भी तो वो तुरंत चला जाएगा, तुरंत, देर का काम नहीं। क्योंकि भक्तों, जो माता पिता की सेवा करते हैं उनके जीवन में अगर दुख, हानि और परेशानी अगर आती है तो ऐसे चली जाती है जैसे सूरज के निकलने से अंधकार चला जाता है। भक्तों, आप मानो मत मानो, अगर मान लोगे तो आपको इस जीवन में भी हर चीज़ में सफलता मिलेगी और मरने के बाद भी आपको वह मोक्ष, मुक्ति जिसके लिए जन्म जन्म तपस्या करते हैं ऋषि मुनि। भक्तों, आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। आप उस उनको मन से भगवान मान लो, औपचारिकता नहीं निभानी है, केवल सौ परसेंट भगवान मानना यही भगवान है। उन्होंने कह दिया कि बर्फ़ के अंदर बैठ जाओ, बर्फ़ के अंदर बैठ जाओ, सर्दी के अंदर धूप पड़ रही है, गर्मी पड़ रही है, बाहर सड़क पर रोड पर खड़े हो जाओ, हो जाओ। वो कहें कुएं में कूद जाओ, कूद जाओ। सोचो नहीं, विचारो नहीं कि मैं मर जाऊंगा, मुझे परेशानी होगी। वो कहें अग्नि में खड़े हो जाओ तो हो जाओ, ये नहीं कि मैं जल जाऊंगा, मर जाऊंगा, ये तो सोचना ही नहीं है। तभी होगा सौ परसेंट माता पिता को भगवान मानना। जो उन्होंने किया, हाँ, मन से भी ना नहीं, हाँ, केवल हाँ। फिर देखिए आपके जीवन में क्या क्या चमत्कार होते हैं। आपको साक्षात भगवान के दर्शन होते हैं कि नहीं होते हैं। उन्हीं के अंदर आपको वह मिलेगा जो जो आपकी कल्पना से परे है। तो भक्तों, इससे ज़्यादा हम समझा नहीं सकते हैं। अर्जी हमारी है, मर्जी आपकी है। आशा करते हैं कि आप आज से नहीं अभी से अपने माता पिता को भगवान मानेंगे और तन मन धन से सेवा करेंगे और अपने जीवन को आनंदमय बनाएंगे, सुखमय बनाएंगे। भक्तों, अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।